वित्तमंत्री निर्मला सिता रामन जी को और उनकी पूरी टीम को बहुत-बहुत बधाई देता बजेट में जिन नए रिफॉर्म्स का हैलान किया गया है वो अर्थववस्ता को गती देने देश के प्रतेक नागरिक को आर्थिक रुप से ससकत करने और इस दसक में अर्थववस्ता की नीव को मजबूत करने का और गती देने का काम करेंगे रोजगार के प्रमुक्षेत्र होते हैं एग्रिकल्चर, इंफरस्रक्चर, टेक्स्टाई और टेक्नोलोजी Employment Generation को बढ़ाने के लिए इन चारों पर इस बजेट में बहुत जोड दिया गया है किसान की आयद दोगुनी हो इसके प्रयासों के साथ ही 16 एक्षन पॉइंक्स बनाए गए है जो ग्रामिन खेत्र में रोजगार को बढ़ाने का काम करेंगे बजेट में क्रिशिक खेत्र के लिए Integrated Approach अपनाई गई है जिससे परामपरागत तौर तरीकों के साथ ही Horticulture, Fisheries, Animal Husbandry ऐसे एक छेत्रों में Value Edition बढ़ेगा Man-made Fiber को भारत में प्रोडूस करने के लिए उसके Raw Material के Duty Structure में रिफार्म किया गया है इस रिफार्म की पिछले तीन दसकों से मांग हो रही थी आईश्वान भारत योजना ने देश के Health Sector को नया विस्तार दिया है इस सेक्टर में Human Resource उसके Development डॉक्टर हो, नर्स हो, एटेंडेंट हो इसके साथ ही Medical Device Manufacturing का बहुत बड़ा स्कोप बना है इसे बढ़ाने के लिए सरकार द्वारा अनेक नए निर्णे लिए गए हैं टेक्नोलोजी के एक शेत्र में Employment Generation को बढ़ावा देने के लिए इस बजेट में हमने अनेक योजना बद्द रूप तरीके से प्रयास किये हैं नए स्मार्ट सिटीज हो इलेक्ट्रानिक मैनुफैक्टरिंग हो डेटा सेंटर पार्स हो बायो टेक्नोलोजी और कॉंट्रम टेक्नोलोजी जैसे खेत्रों के लिए आवसे जो भी पॉलिस इनिसिटिफ लेने चाहिए वो लिये गए हैं इसके द्वारा भारत ग्लोबल वैल्यू चेन का एक अभिन्न अंग बनने की तरफ मजबूती से आगे बढ़ेगा बजेट में युवाओं के स्किल डेवलेप्मेंट को लेकर भी इस बात पर बल दिया गया है कि जिस प्रकार के आधुनिक भारत के निर्माण में जो जो स्किल की जरुरत है उस फोकस को बल दिया जाएगा और स्किल में भी एरिया को फोकस करने के कॉमिनेशन पर बल दिया जाएगा जैसे डिग्री कोर्सेज में, एंट्रप्रिनर्शिप, लोकल बोडिस में, इंटर्नशिप और अन्लाइन डिग्री कोर्सेज की भी व्यवस्ता का एलान किया गया है बारत से जो युवा नोक्री के लिए विदेश जाना चाहते हैं उनके लिए ब्रीज कोर्सेस की व्यवस्ता भी की जा रही है एक्सपोर्ट और MSME सेक्टर Employment Generation को ड्राइव करता है बजेट में एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए अनेक नई गोशनाओं के साथ साथ हर डिस्ट्रिक को एक्सपोर्ट हब बनाने की दिशा में एक बहुत बढ़ा महत्वा कांख्षी योजना का इसमें निर्णे लिया गया है छोटे उद्यमों की फाइनांसिंग के लिए भी कई नई पहल हुई है आदूनिक भारत के लिए आदूनिक इन्फास्ट्रेक्टर का बहुत ही महत्व है इन्फास्ट्रेक्टर का छेत्र भी एम्प्लोईमेंट जनरेशन का बहुत बड़ा अधार होता है यह सब कोई जानते हैं सो लाग करोड रुपिये से पैंसट सो प्रोजेक्ट्स का निर्मान बड़े पहमाने पर रोजगार के अवसर तो बढ़ाएगा देश के विकास के हर क्षेत्र को वो एक नई ताकत देगा नेशनल लॉजिस्ट्रिक पॉलिसी से भी व्यापार, कारोबार और रोजगार तीनोग शेत्रों को लाब होगा देश में सो एरपोर्ट विक्षित करने का लक्ष सामान्य मानवी की हवाई उडाइन को नहीं उचाई देगा भारत के परेटरन सेक्टर के लिए ये इन्फा सेक्टर बहुत आवशक है और टूरिजम से कम पुझी निवेश से अधीक रोजगार की, अधीक इनकम जेनरेशन की संभावनाय होती है इन्फा सेक्टर के सेत्र में हम स्टार्ट अप्स के जरिये और प्रोजेक्ट डेवलप्मेंट के जरिये युवा उर्जा को नई ताकत देंगे टैक्स स्ट्रक्चर में मुलभूत बढ़लाओं के कारण भारत में अनेक सक्टर्स में वेल्यू एडिशन की संभावना भी बढ़ेगी एंप्लोईमेंट के लिए इन्वेस्टमेंट सबसे बड़ी आवशक्ता होती है और प्रमुक ड्रावर होता है इस दिशा में कुछ अइत्याहजिक कदम उठाए गए है बॉन्ड मार्केट को मजबूत करने के लिए और इंफा स्ट्रक्टर की लॉन्टरम फाइनसिंग के लिए प्रबंद किये जा रहे हैं डिविडेंट डिस्ट्रिबिशन टैक्स डीडीटी उसको हटाने के कारण कंपनियों के हाथ में पचीस हजार करोड रुप्या आएंगे जो उनको आगे इन्वेस्टमेंट करने में मदद करेंगे बाहर के निवेस्टम भारत में आकर्शित करने के लिए विभिन टैक्स कंसेशन भी इस बजेट में दिये गए हैं स्टार्ट अप्स और रियल एस्टेट के लिए भी टैक्स बेनिफिट दिये गए हैं ये सभी फैसले अर्थ ववस्ता को तेजगती से बढ़ाने और इसके जरिये युवाओं को रोजगार के नए अफसर उपलब्द कराएंगे अब हम इनकम टैक्स की ववस्ता में विवाज से विजवाज के सफर पर चल पड़े हैं हमारे कमपनी कानुनों में जो भी कुछ सिविल नेचर की गलतियां होती है और उसमें कई सानों से क्रिमिनल एलिमेंट है एक प्रकार से परेशानी का कानुन है सामन्य नागरी को उन्हें अब डी क्रिमिनलाइज करने का एक बहुत बड़ा फैस्टला किया गया है इसके साथ साथ टैक्स पेर चार्टर के द्वारा टैक्स पेर के अधिकारों को स्पस्ट किया जाएगा दुनिया में शायद बहुत कम देश हैसे हैं जहां पर टैक्स पेर चार्टर की कलपना की गई है भारत आज एक प्रगतिशिल कदम उठा रहा है MSME से जुड़े छोटे उद्धमियों पर हमारी सरकार ने हमेशा भरोसा किया है हम नागरीकों पर विश्वास करने माली सरकार है अब 5 करोड रुपिय तक के टर्न ओवर पर audit की आवश्यक्ता नहीं होगी Chartered Accounted के Certificate की जरुप नहीं पड़ेगी पहले ये सीमा एक करोड रुपिय तक ही थी अब इसे पांच करोड कर दिया गया है एक और पड़ा फैसला Depositors Insurance को लेकर हुआ है बैंकों में और ये खास करके मद्यमबर के लिए होता है निम्न मद्यमबर के लिए होता है वो अपने जीवन की पूंची को बचा के रखता है और कभी संकर में पढ़ जाता है बैंकों में उनका पैसा सुरक्षित है ये विस्वात दिलाने के लिए अब Deposit Insurance की सीमा एक लाख रुपिय से बढ़ा कर पांच लाख रुपिय कर दी गई है मतलब की एक प्रकार से जो छोटे Depositors होते है 98 to 99% लोग इससे सुरक्षित हो जाएंगे Minimum Government Maximum Governance की commitment को इस बजेट ने और मजबूत किया है Faceless Appeal का प्रावधान Direct Tax का नया और सरल स्ट्रक्चर Disinvestment पर जोड Auto Enrollment के जरिये Universal Pension का प्रावधान Unified Procurement System की और बढ़ना ये कुछ ऐसे कदम है जो लोगों की जिन्दिगी मेंसे सरकार को कम करेंगे नागरिकों की शक्ति बढ़ाएंगे समाज ताकतवर होगा और उनकी Ease of Living को Ease of Living के हमारे मकसद को कई कदम आगे ले जाएगा Maximum Governance की दिशा में एक लाख ग्राम पंचायतों में अंगनवाडी, स्कूल, हेल्थ और वेल्नेर्ज सेंटर एवं पूलिस स्टेशन को ब्राण बेंट कनेक्टिविटी से जोड़ना एक एहत्यासिक शुरुवात होगी और इसके दूर सुदूर के छोटे गावों में भी लॉंग डिस्टरंस एजुकेशन के द्वारा गरीब से गरीब बच्चे को, आदिवासी बच्चे को, दलित बच्चे को अच्छे से अच्छी सिख्षा देना संबव होगा आज सरकारी नोक्री के लिए युवाओं को कई अलग-अलग परिख्याय देनी होती है नोक्री के लिए साल में ट्रावेलिंग करता है, अपने गाउं से सेंकडो किलोमेटर दूर एक्जाम देने जाता है बार-बार वो एंट्रंस नोक्री के लिए परिशाय देता रहता है इस विवस्ता को बदल कर अब नेशनल रिक्रूट्मेंट एजन्सी द्वारा लिए गए ओनलाइन और वो भी डिस्टिक्ट में कॉमन एक्जाम के जरिये नियुक्ता की जाएगी एक ही एक्जाम होगी बैंक वाला भी उसका उप्योग कर सकता है रेलिवे वाला भी उप्योग कर सकता है सरकारी अन्य विभाग भी उप्योग कर सकते हैं इसके कारण विवकों को बार-बार अपना समय इसकाम में नहीं लगाना होगा किसानों के लिए अपने उत्पादों को सही तरह से मार्केट कमने और ट्रांस्पोर्ट के लिए किसान रेल और कुरुशी उडान के द्वारा नई व्यवस्ता बनाई जाएगी मुझे विश्वास है कि ये बजेट इनकम और इन्वेस्टमेंट को बढ़ाएगा डिमांड और कंजम्शन को बढ़ाएगा फाइनेंशल सिस्टम और क्रेडिक फ्लो में नई स्फूर्ति लाएगा ये बजेट देश की वर्तमान आवश्रक्ताओं के साथ ही इस दसक में बविश्य की आपेक्षाओं की भी पूर्ति करेगा मैं एक बार फिर देश को निर्मलाजी को और वित्रमंत्रालाई की टीम को इस बजेट के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ बहुत बहुत धनिवाद बढ़ाब देता हूँ